Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए आज मैं ना जो thalposh बनाने वाली हूँ ये थ्री प्लाई की wool है जिससे मैं बनाऊंगी और ये हल्की सी शाइनिंग वाली है। देखिए इसमें इस तरह से ना हल्की सी शाइनिंग होती है और ये थ्री प्लाई की wool है। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको। और ये काफ़ी सस्ती आती है wool, ये ना तीस या चालीस रुपए का काफ़ी बड़ा गोला आ जाता है। और इसमें से मैं एक बना चुकी हूँ, एक ये है। और ये अप्रोक्स इसमें ना एक बड़ा सा thalposh पूरा बन सकता है, इतना बड़ा ये तीस चालीस रुपए में आ जाता है। और अच्छे से ना ये बन भी जाता है क्योंकि इसके ना देखने में भी अच्छा लगता है, क्योंकि हल्की सी देखिए ये रुए वाली है ना, इसमें शाइनिंग है। तो आप देख सकते हैं। और मेरा क्रोशिया जो है वो 2.75 mm का है। और मैं आपको है ना, चलिए ये thalposh शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं और आपको ये thalposh पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे है ना आने वाली जो वीडियोस होंगी वो आपको है ना मिलती रहें। ठीक है, तो चलिए इसे है ना बनाने के लिए देखिए हमें क्या करना होगा, ऐसे नॉट लगा लेंगे और एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन लेंगे और ये लास्ट वाली चैन में डाल के यहाँ पे ये राउंड बना लेंगे इस तरह से। ये हमारा राउंड बन गया। और इसके बाद में हम यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इस राउंड में हम डबल क्रोशिया बनाना शुरू कर देंगे इस तरह से, ये ना। और इसमें जो टोटल हमें डबल क्रोशिया बनाने हैं वो बारह डबल क्रोशिया हम इसमें बनाएंगे। ठीक है, इस राउंड में बारह डबल क्रोशिया बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए बारह डबल क्रोशिया बनाने के बाद जहाँ हमने तीन चैन ली थी ना, उसमें डाल के इसे जॉइंट कर देंगे। ठीक है, फिर एक दो तीन चैन लेंगे और यहीं पे हम एक चैन में दो दो डबल क्रोशिया पूरे में बना लेंगे। देखिए इसमें हमने दो बना लिए, फिर अगली चैन पे जाएंगे, उसमें भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ठीक है, ये देखिए ऐसे हम इसमें ना पूरे में डबल क्रोशिया यानी कि बारह डबल क्रोशिया के ऊपर हम चौबीस डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये सेकंड राउंड ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए हमारा है ना ये यहाँ तक बन गया। अब चैन में डाल के इसे फिर से ज्वाइन कर देंगे। देखिए ये हमारा इतना हो गया। उसके बाद में फिर से तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेके ये देखिए फर्स्ट वाली चैन में हम एक डबल क्रोशिया, सेकंड वाली में फिर से एक डबल क्रोशिया, सब में हमें एक एक ही डबल क्रोशिया बनाना है। ठीक है, इस तरह से। सब में पूरे में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर हमें ना, और ये थर्ड वाली जो हमारी रो है, ऐसे ही कंप्लीट करनी है। तो ये देखिए, हमने यहाँ तक बना लिया। अब इस चैन में डाल के हम इसे फिर से ज्वाइंट कर देंगे। अभी आपको इसमें ऐसा लगेगा जैसे झोल आ रहा है, ये इस तरह से हो रहा है। लेकिन जब हम इसकी अब अगली लाइन बनाएँगे ना, ये एकदम सही हो जाएगा। जब हम बनाने लगते हैं ना, तब हमें ऐसा लगता है। देखिए, हमने ज्वाइन करने के बाद तीन चैन बना ली, फिर देखिए एक चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। हर एक चैन में अब हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए, इस तरह से है ना, जब हम ये वाला है ना, इस इस तरह से पूरा का पूरा बनाते हैं ना, तभी हमारा ये एकदम परफेक्टली बनता है। इसमें कहीं झोल नहीं आता है और कहीं से भी ये खराब नहीं होता है। ऐसे ही फिर इसके जो ऊपर वाली लाइन बनाएँगे हम, उसमें हम फिर से एक एक डबल क्रोशिया ही बनाएँगे, फिर उससे ऊपर जो लाइन बनाएँगे उसमें दो दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इस तरह से है ना हमारा ये पूरा का पूरा है ना चक्र चलता रहेगा। और जितना बड़ा हमें ना, क्योंकि हम ये पहले बेस बना रहे हैं फिर इसके ऊपर का बनाएँगे, तो जितना हमें ना बड़ा बनाना है thalposh, उतना में हमें सेम तरीके से ही करना होगा। तो इसी तरह से करके हमें ना पूरा ये वाला राउंड कंप्लीट करते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इसमें अब आप खुद भी देख सकते हैं, कहीं भी इतना सा भी झोल नज़र आ रहा है आपको, बिल्कुल नहीं है। ये एक परफेक्ट तरीका है कि एक लाइन आप एक एक की बनाओ, सेकंड लाइन आप दो दो डबल क्रोशिया की बनाओ, तो ये एकदम परफेक्ट बनता है और इसमें कहीं भी ना तो झोल आएगा। और मुझे ना बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं इस बात के लिए कि मैम हमारा तो है ना thalposh जब भी हम बनाते हैं झोल आ जाता है, तो मैं इस तरीके से जब बनाती हूँ तो मेरा कभी भी झोल नहीं आता है। मेरा आज तक भी कभी भी है ना thalposh कितना भी बड़ा मैंने बनाया है, कभी भी कोई झोल नहीं आता है या कटोरी जैसा नहीं होता है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट बनता है। और इसी तरह से आप परफेक्टली बना सकते हैं। तो ये देखिए, आप खुद भी देखिए, मैंने अब पहले दो दो बनाए थे, अब हम एक एक बना रहे हैं, फिर इसके ऊपर दो दो बनाएँगे, फिर एक एक बनाएँगे। तो ये इसी तरह से मैं इसे बड़ा कर लूँगी जितना बड़ा मुझे बनाना होगा। तो ये बड़ा बना के फिर मैं दिखाती हूँ। इसी तरह से आप इसकी लाइनें बढ़ाते जाना, ठीक है। ये दो बार, फिर एक बार, फिर दो, फिर एक, फिर दो, फिर एक। तो इसी तरह से है ना ये लाइन बढ़ती जाएँगी और ये हमारा thalposh बनता चला जाएगा। तो ये बेस बनाने के लिए आप इसी तरह से बना लेना। फिर आगे क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, ऐसे ही जैसे मैंने आपको बताया वैसे मैंने ना पूरा का पूरा ये बेस तैयार कर लिया है। सेम इसी तरह से अगर आप जैसे मैंने बताया वैसे ही करेंगे तो इसमें कोई झोल नहीं आएगा और ये बिल्कुल आसानी से बनेगा। अब देखिए मैं ये वाला color ले रही हूँ, आप कोई भी color ले सकते हैं। तो उससे अब इसका ना हम बॉर्डर बनाएंगे। तो ये कहीं पे भी जहाँ पे हमने कट किया है वहाँ पे इसे ले लेंगे। पहले इसमें नॉट लगाएंगे इस तरह से और इसका है ना बॉर्डर बनाएंगे। तो बॉर्डर बनाने के लिए हमें क्या करना है, देखिए एक चैन लेंगे, अगली चैन में डालेंगे और इसे ऐसे ही निकाल देंगे। फिर एक चैन लेंगे, अगली चैन में डालेंगे और इसे ऐसे ही निकाल देंगे। ये देखिए एक चैन ली, अगली चैन में डाला और इसे निकाल दिया। ठीक है, एक चैन ली, अगली चैन में डाला और इसे निकाल दिया। एक चैन ली, अगली चैन में डाला और इसे निकाल दिया। तो इसी तरह से है ना हम इसे पूरे को बना लेंगे। ठीक है, इस तरह से। तो ये पूरा बना के फिर मैं दिखाती हूँ कि हमें क्या करना है। तो ये देखिए हमने ना पूरे में ये बॉर्डर बना लिया है और अब हम इसे है ना यहीं पे कट कर देंगे। देखिए ये जो हमने शुरू किया था ना, एक बार इसी के पास डालेंगे, इसे निकाल लेंगे और यहीं पे हम इसे इस तरह से नॉट लगा के कट कर देंगे। तो ये देखिए, और ये वाले धागे को है ना आपस में ना इस तरह से नॉट लगा देंगे और इसे यहीं पे कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा एकदम परफेक्टली बन के पूरा तैयार हो गया है। ठीक है, अब हम इसके ऊपर के लिए बना लेते हैं। तो देखिए हमें ना बेस बना के तैयार कर चुके हैं thalposh का। अब हम इसमें ना इसके ऊपर की फूल और पत्तियां बनाएंगे जिससे हम बेल बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमें ना क्या करना होगा कि पहले हम मैजिकल रिंग बनाएंगे। मैजिकल रिंग देखिए दोनों फिंगर पे इस तरह से ना धागे को करेंगे, इसे निकाल लेंगे और यहीं पे एक सिंपल इसे स्टिच कर देंगे जिससे ना ये निकले ना। एक मिनट दोबारा से करके दिखाती हूँ। देखिए ये इस तरह से लेंगे फंदे को, उनको इस तरह से पकड़ के ये इसके ऐसे इसके ऊपर से ऐसे निकालेंगे। ठीक है, और फिर इसमें से निकाल के इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, और इसे सिंपली यहीं पे है ना जॉइन कर देंगे जिससे ना ये अच्छे से यहाँ पे ना धागा फंसा रहेगा। और यहीं पे ना अब हम इसे ना बनाना शुरू करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हम देखिए एक दो तीन चार, एक मिनट थोड़ा पास से देख लीजिए, चार पाँच, पाँच चेन लेंगे और पांच चेन लेने के बाद हम यहीं पे देखिए दो बार फंदे लिए और एक ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से हम इसमें ना पांच चैन लेंगे और पांच चैन लेने के बाद फिर से इसमें ना अब हम देखिए इस तरह से एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे।
ट्रिपल क्रोशिया में क्या होता है, जो दो दो करके फंदे हम तीन बार में निकालते हैं ना, वो ट्रिपल क्रोशिया होता है। फिर से एक और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच चैन फिर से लेंगे, दो बार फंदे लेंगे और एक और ट्रिपल क्रोशिया हम यहाँ पे बना लेंगे। तो इसी तरह से फिर से हम चैन लेंगे और इस चैन में
एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन लेके और देखिए इसी मैजिकल रिंग में ना इस तरह से डाल के यहाँ पे हम इसे जॉइंट कर देंगे, ठीक है। फिर ये वाली उनको देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और इसे खींच देंगे। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह से है ना ये बन के पूरा तैयार हो गया है, ठीक है। उसके बाद में हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, हम ये पंद्रह चैन ले लेंगे और देखिए फर्स्ट वाली चैन में ही डाल के इस तरह से सिंपल क्रोशिया बना लेंगे। फिर अगली चैन में डालेंगे ये सिंपल क्रोशिया, फिर उससे अगली चैन में एक सिंपल क्रोशिया, फिर उससे अगले वाली में और फिर इससे आगे वाली में, यानी कि टोटल हम इसमें ना एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच सिंपल क्रोशिया हम बना लेंगे। उसके बाद में हमें क्या करना है, देखिए ये अगले वाली चैन में डालेंगे और इसे ऐसे ही निकाल देंगे। फिर यहाँ पे इसी चैन में डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से इसी चैन में डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से इसी चैन में डाल के इस बार देखिए दो बार हमने फंदे क्रोशे के ऊपर लिए, इसी में डाला और ये बना दिया। ये तीन बार हमने फंदे क्रोशे के ऊपर ले लिए, इस बार इसी में डाला और ये दो दो करके हमने निकाल दिए। फिर से हमने देखिए तीन और ये चार, इस बार हम चार फंदे क्रोशे के ऊपर लेंगे, इसी में डालेंगे और एक बार निकाला, दो बार, तीन, ये चार, ये पाँच। तो ये इस तरह से हमने पांच बार में ये फंदे निकाल दिया है। फिर हम इसमें एक, दो, तीन, चार, चार चैन लेंगे और देखिए ये जो हमारा दो है ना, इसमें डाल के हम इसे इसी तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। फिर देखिए जो हमने ये दो दो करके फंदे निकाल लेते ना, इसमें डालेंगे और ये निकाल देंगे। फिर एक चैन लेंगे, फिर ये अगले वाले पे डालेंगे, निकाल देंगे। फिर एक चैन लेंगे, वाले में डालेंगे, निकाल देंगे।
एक चैन लेंगे, ये वाले में डालेंगे और ये निकाल देंगे। तो ये देखिए अब हम है ना यहाँ पे एक हमने छोटी सी पत्ती बना दी है, ठीक है। फिर हम देखिए फिर से यहाँ पे आ जाएंगे, जो ये चैन थी उसमें एक सिंपल क्रोशिया, ऐसे ही इन सभी चैन में हम सिंपल क्रोशिया बनाते जाएंगे यहाँ तक। तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये हमारी यहाँ पे ना पत्ती बन गई और ये हमने लास्ट तक बना लिया। फिर हम इसमें डाल के इसे जॉइन कर देंगे और यहीं पे अब हम इसे कट कर देंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमारा ये पूरा बन गया। अभी हमारे दोनों थे, इसे हम यहाँ पे नॉट लगा देंगे, ठीक है। ठीक है, अब हम इसमें ना ये वाला दूसरा color लेंगे, डाल के हम इसमें इस तरह से जॉइन कर लेंगे। और अब देखिए ये जो हमने यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाया था ना, ये चैन के बराबर में यहाँ पे डाल के हम इसे सिंपल क्रोशिया से इस तरह से जॉइन कर लेंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन लेंगे और इसके बीच में जो ये दो ट्रिपल क्रोशिया थे ना, इसके बीच में डाल के हम इसे जॉइन कर देंगे। फिर हम इसे पीछे की तरफ से इस तरह से पलट लेंगे। पलटने के बाद एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इसी में डाल के हम एक डबल क्रोशिया, ये दो तीन चार पाँच छ, ये सात और ये आठ। तो आठ हमने इसमें डबल क्रोशिया बना लिए हैं। फिर हम इसमें एक दो तीन चार, चार चैन लेंगे और ये देखिए ये जो हमारे दो वाला था ना, इसमें डाल के हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। फिर हम इसमें एक डबल क्रोशिया, दो तीन चार पाँच छ सात और ये आठ। तो ये हमने आठ बना लिए। अब हम इसे क्या करेंगे, इस तरह से पलट लेंगे, ठीक है।
पलटने के बाद हम इसमें इस तरह से लेंगे और ये देखिए, जो ये बीच में था ना, ये वाला, इसमें डाल के हम देखिए, इसे इस तरह से पकड़ लेंगे और इसमें इस तरह से डाल के हम आठ डबल क्रोशिया बनाएँगे। चार, ये पाँच, ये छ, सात और ये आठ। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह का ये बन गया है। अब हम इसे जो ज्वाइन करेंगे वो देखिए यहाँ पे करेंगे। देखिए जो ये हमने यहाँ पे चैन ली थी ना, इस चैन में डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, ये हो गया। ये देखिए हमारा कुछ इस तरह से बन गया है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन चैन लेके देखिए नीचे की साइड में ही डाल के यहाँ पे हम ये सिंपल ही इसे ज्वाइंट कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में एक दो तीन चार पाँच छः, हम ये छः चैन लेंगे और अगले वाला जो ये दोनों एक चैन और एक ट्रिपल क्रोशिया था ना, इसके बीच में डाल के हम इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, फिर इसे पलट लेंगे और जैसे हमने यहाँ पे बनाया था ना, सेम यहाँ पे बनाएंगे। सेम तरीके से वो ही पहले आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये तीन चार पाँच छ सात और ये आठ, आठ बना लिए। उसके बाद में एक दो तीन चार, चार चैन लेंगे और देखिए ये इसमें डाल के हम इसे इस तरह से निकाल देंगे। ठीक है, और फिर इसी में डाल के फिर से हम आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए दो तीन चार पाँच छ सात और ये आठ। ठीक है, ये हमारे बन गए। अब हम इसे फिर से इस तरह से पलट लेंगे। ठीक है, पलटने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, देखिए हमने ये पलट लिया। अब हम फिर से यहाँ पे है ना, ये वाला जो है, ये वाला जो ट्रिपल क्रोशिया है ना, ये वाला, इसमें डाल के ये देखिए इसे इस तरह से पकड़ेंगे और इसमें डाल के हम आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये एक हो गया। तो ये देखिए इसमें हमने आठ ये बना लिए, फिर ये हमने ना चार चैन का बनाया, फिर आठ बना लिए। फिर हम इसे इस तरह से पकड़ेंगे और देखिए इसका जो दूसरे वाला ये है जो ट्रिपल क्रोशिया था, इसी में डाल के हम इस तरह से आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो ये आठ बन गए। अब हमें फिर से इसे यहाँ पे, जहाँ पे हमने ये चैन ली थी ना, यहाँ पे डाल के इस तरह से यहाँ पे इसे ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, तो ये देखिए हमारे दोनों बन गए हैं। अब हम इसे यहीं पे ना कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा ये बन गया। अब हम इसे इस तरह से पीछे की साइड में डाल के इसे ऐसे डाल देंगे, ये निकाल देंगे। ठीक है, तो ये हमारा इस तरह से ये बन के, एक मिनट देख लीजिए, ये बन के हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें ना फिर ये बीच वाला बनाने के लिए क्या करेंगे, ये देखिए white वाली ओनली, और इसमें नॉट लगा लेंगे। और ये देखिए है ना, इसे जब हम ऐसे उलटेंगे तो ये हमारी चैन दिखाई देगी। तो इस वाली चैन में हम यहाँ पे इसे ज्वाइन कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद में एक दो तीन चैन लेंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तीन, चार, पाँच, ये छः और ये सात। ठीक है, हमने सात डबल क्रोशिया बना लिए। अब इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से निकाल देंगे और ये जो पीछे वाली चेन थी इसमें डाल के हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे। फिर हम एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन लेंगे और देखिए ये जो इस वाले फूल के पीछे वाली ये चेन है इसमें डाल के हम यहाँ पे देखिए एक डबल क्रोशिया, दो, ये तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, ठीक है। फिर से हम पीछे वाली में जाएंगे इस तरह से और इसे निकाल देंगे। यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे और ये ऊन को यहीं पे कट कर देंगे। तो ये देखिए ये हमारा बन गया। अब हम इसे इस तरह से आगे की साइड ले आएंगे। ये देखिए इस तरह से इसमें भी डालेंगे और ये आगे की साइड हमारा आ जाएगा। है इसे बनाने के लिए हमने ना यहाँ पे सिर्फ दस चैन ली है और मैंने इसमें लीफ नहीं बनाई है, ठीक है। तो ये देखिए ये हमने बना लिया और ये सारे डिज़ाइन जो जैसे मैंने आपको बताए थे, किसी में मैंने ये पत्तियां बनाई हैं और कोई मैंने ना सिर्फ इस तरह से ना डंठल बना लिया है, इसमें पत्ती नहीं बनाई थी। और इनमें मैंने ना ये यहीं पे ना कट कर दिया है, इसमें मैंने ना डंठल भी नहीं बनाया है। उसका कारण क्या है वो मैं आपको अभी आगे बताती हूँ। देखिए इसमें भी नहीं बनाया, ऐसे ही है, ठीक है। तो हमें इसे ना अब बेल बनानी है अपने इसके जो हमने बेस बनाया था thalposh का उसके ऊपर। तो हम इसे इस तरह से रखेंगे, ऐसे बाहर निकाल के हल्का सा, ठीक है। थोड़ा पास से दिखाती हूँ मैं आपको। और किसी भी सुई में हम ये ना ऊन को ले लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ना बेस बनाने के लिए पहले मैं रख के दिखा देती हूँ कि हमें किस तरह से रखना है। तो ये हमारा है ना पत्ती हो गई, ये हम सीधी करके ऐसे रखेंगे, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद में जिसमें हमने ना पत्तियां नहीं बनाई है वो लेंगे और उसे इसके ऊपर इस तरह से यहाँ पे ऐसे रखेंगे, ऐसे एडजस्ट हम करेंगे, ठीक है। फिर ये यहाँ पे इसी में ऐसे हैं तो एक फूल हम इसमें ऐसे लगा देंगे। फिर हम ये डंठल वाली लेंगे और इसे इसके पास में ही थोड़ा नीचे करके ऐसे यहाँ पे लगाना है और लास्ट में ये वाला जो है ये इसके पास ऐसे लगा देंगे। तो ये देखिए हमारी पूरी की पूरी बेल बनके तैयार हो गई है, ये देखिए। और आप इसमें ना किसी तरह से भी शेप ले सकते हैं, जैसे आपको बड़ा बनाना है, मैंने थोड़ा छोटा बनाया है क्योंकि मुझे छोटे की ज़रूरत थी। और आपको अगर बड़ा बनाना है तो ये बेस बड़ा बना लीजिए, ये फूल भी ज़्यादा बना लीजिए और इस पर इस तरह से लगा दीजिए। अगर आपको देखिए जैसे ये पत्ती है, ये नहीं दिख रही है, तो आप अलग से पत्ती बनाइए और एक दो पत्ती ऐसे साइडों में रख दीजिए, वो भी अच्छा लगता है। तो आप इसी तरह से पहले ना इसे लगा के देख लीजिए, उसके बाद इसे ना सुई से हमें टाँकना है। और टाँकना क्या है, सिंपल है इसे टाँकना, सिर्फ इसे ऐसे पकड़ेंगे यहाँ से और यहाँ पे ही अच्छे से टाँक देंगे, जैसे सुई से सिंपल टाँका लगाते हैं वैसे ही। ठीक है, ये देखिए सिंपल टाँका हमने लगा दिया है। फिर ये हमें यहाँ पे है ना, ये दूसरे वाला फूल लगाना था, तो ये हम फूल लगा लेंगे और इसे भी यहीं पे अच्छी तरह से टाँक देंगे। और पीछे ना बीच बीच में नॉट लगाते जाएंगे। इस नॉट लगाने से क्या होगा कि ये जो ऊन होगी ना हमारी टाँकने वाली, वो खींचेगी नहीं। ठीक है, ये यहाँ पे लगा दिया। अब आगे भी इसी तरह से जैसे मैंने लगाया था वैसे ही पूरी बेल बना लेंगे। तो पूरी बना के फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा पूरा का पूरा thalposh बनके तैयार हो गया है। पता नहीं ये कैमरे में कैसा लग रहा होगा, वैसे ये बहुत सुंदर है क्योंकि आप खुद देखिए। और इसमें ना हमारी जितनी भी बची हुई हो ना वो आराम से लग जाएगी। और जैसे जो आपको है ना यहाँ पे खाली लग रहा है, तो जैसे मैंने आपको बताया ना कि पत्तियां बना लीजिए, ये वाला जो हमने डंठल वाला बनाया था ना पत्तियां वाला, ये एक और बना लीजिए और उसे यहाँ पे लगा दीजिए, यहाँ पे भी पत्ती हो जाएगी। लेकिन मुझे ये इस तरह से थोड़ा ठीक लग रहा था तो मैंने ये बेल वाला इस तरह से बना लिया है। ये देखिए एकदम आसान सा है, प्यारा सा है और जल्दी से बनने वाला है। तो आप खुद भी देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो आप इसी तरह से है ना ये बना सकते हैं। तो चलिए आपको ये कैसा लगा मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये बेल वाला thalposh, और हाँ अगर आप चाहते हैं कि आपको है ना मतलब पूरे में चाहिए तो आप जैसे मैंने ये pink वाली लगाई थी ना, ऐसे ही इधर इधर ऐसे सारे में लगा लीजिए तो वो और अलग हो जाएगा। लेकिन ये डिज़ाइन मैंने ना बहुत ही यूनिक तरीके से और एकदम अलग तरीके से आपको बना के बताया है। तो आप इसे ना, आपको ये कैसा लगा मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye everyone and thanks for watching. Enjoy this video. ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए और भी लाती रहूँगी, तो उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। बाय।